नमस्कार। उज्जायी प्राणायाम के बारे में आपने सुना होगा कि कैसे किया जाता है, क्या होता है। थोड़ा सा उसका और परिचय जो है एलोबरेट करके मैं आज आपको बताना चाहता हूँ। उज्जायी प्राणायाम जो है, इसका अर्थ होता है विजय प्राप्त करना। अब विजय किस पर प्राप्त करना? व्यक्ति स्वयं पर विजय प्राप्त कर ले तो वो संसार पर विजय प्राप्त कर सकता है। जो नकारात्मक एनर्जी है, जो ऊर्जा है, वो हमें सकारात्मकता की ओर बढ़ने से रोकती है। तो इसका सीधा सीधा अर्थ है कि हमारे शरीर की नेगेटिव एनर्जी को हम लोग जीत सकते हैं उज्जायी प्राणायाम से। अब इसके कुछ उदाहरण आपको मैं देना चाहूँगा, कैसे किया जाता है और क्यों किया जाता है। उज्जायी प्राणायाम वैसे सिंपल, हमारे गले को संकुचित करते हुए, श्वास को अंदर खींचते हुए और श्वास को बाहर छोड़ते हुए सिंपल प्रक्रिया है। इसमें कुछ मुद्राओं का, कुछ बंधों का उपयोग किया जाता है, लेकिन शुरुआती कोई भी साधक हो उसको उज्जायी प्राणायाम सिंपल सीधा करना चाहिए। उसके बाद प्रैक्टिस हो जाए तो उसमें खेचरी मुद्रा लगानी चाहिए, जिससे वो ध्यान की ओर चला जाए। तो उज्जायी प्राणायाम ध्यान की ओर जाने का एक मुख्य द्वार कहा जा सकता है। अब उज्जायी प्राणायाम कौन कैसे कर सकता है? आप देखेंगे जो बच्चा, छोटा बच्चा होता है, छोटे से लेकर पाँच साल तक जब वो सोता है तो उसको एक अजीब सी आवाज़ आती है सोते हुए। वो हल्का सा खर्राटा कह सकते हैं, उसका बच्चे का खर्राटा होता है, लेकिन वो उसकी अचेतन अवस्था होती है। आप देखिएगा पाँच साल तक के बच्चे के आसपास अब अगर आप थोड़ा सा भी बोलेंगे तो वो उचक के उठ जाएगा, बैठ जाएगा। या फिर वो आप देखेंगे जब सो रहा होगा तो वो अपने आप हंसेगा, अपने आप रोएगा, उसका होठ रोने जैसे हो जाएंगे, हंसने जैसे हो जाएंगे, यानी वो अचेतन में है, वो पूर्ण निद्रा में बच्चा नहीं होता है। जब हम बड़े हो जाते हैं तो हमारी वो जो छोटी निद्रा, जो बच्चे की निद्रा होती है, वो हमारी केवल सात से दस सेकंड तक की, पंद्रह सेकंड तक की होती है। उस अवस्था में जब हम आते हैं तो हम अचेतन में होते हैं और उस समय हल्का सा खराटा आता है और उसके बाद जस्ट हम नी-, निद्रा में चले जाते हैं, चीर निद्रा में चले जाते हैं। वो जो निद्रा है उसमें हमें कुछ ध्यान नहीं रहता, हम उठ नहीं पाते, हमें नींद आ जाती है और हम पूरा शरीर को भूल जाते हैं। ये जो दस सेकंड का समय जो हमारा होता है, यही ध्यान का समय होता है, यही ध्यान है, यही कंसंट्रेशन है। तो जो उज्जायी प्राणायाम हम करते हैं, हम शरीर को पूरी ताकत से उस ध्यान की ओर लेकर जाते हैं इस प्राणायाम को करके। अब इस प्राणायाम का तरीका क्या हो सकता है? जैसे आप अगर सिंपल सीधा मैं आपको कहूं, इस तरीके से प्रयास करके श्वास को अंदर आवाज़ करते हुए खींचिए तो नया आदमी नहीं कर पाएगा। अब उसको वो स्थान देखना पड़ेगा कि कहाँ से श्वास खींचूं। तो वो स्थान मैं आपको बताना चाहता हूँ। आप अगर मुंह खोल के आवाज़ करेंगे आ, गले से, यहाँ से आवाज़ करनी आ, अब जहाँ से ये आवाज़ आ रही है, यानी गले से आ रही है ये आवाज़, ये जीभ से नहीं आ रही, ये कहीं से भी टच नहीं हो रहा, ये केवल गले से आवाज़ आ रही है। जहाँ से ये आवाज़ आ रही है वहीं से रिटर्न वायु को खींचिए आ, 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 ये उज्जाई का वो पॉइंट है जिससे आपको उज्जायी प्राणायाम करना है। अब इसी को मुंह बंद कर लीजिए और सांस को अंदर खींचिए, आपको वो पॉइंट पकड़ में आ जाएगा। अगर वो पॉइंट पकड़ में नहीं आता है तो आपको खांसी आएगी। कैसे? गले में ऐसे इरिटेशन सी होगी और खांसी आनी शुरू हो जाएगी, तो आप रुक जाइए। अब अगर लंबा नहीं हो पाता तो क्या करना, थोड़ा कर लीजिए, छोटा कर लीजिए। कैसे? और जब दो दिन में प्रैक्टिस हो जाए तो फिर पूरा श्वासों को छोड़ना। अब जो मैं आपको बता रहा हूं ये सिंपल और नए योग साधक के लिए बता रहा हूं। एक चीज ध्यान रखना, जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा अंतर्मुखी है उसको ये प्राणायाम नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बहिर्मुखी व्यक्तियों को अंतर्मुखी बनाता है, ध्यान की ओर लेकर जाता है, मन कंसंट्रेशन की ओर लेकर जाता है। जो अंतर्मुखी है उनका ध्यान का बिंदु वैसे ही स्ट्रोंग होता है, तो वो ज़्यादा अगर कर लेंगे तो वो अलग एक अलग अवस्था में चले जाएंगे, उनको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। तो जो बहुत ज़्यादा अंतर्मुखी है उनको नहीं करना। हार्ट पेशेंट को किसी प्रकार की मुद्रा या बंद नहीं लगाना चाहिए इसमें। अब ये जो मैंने आपको बताया ये केवल से एक सिंपल प्रक्रिया है, सिंपल। अब जैसे इस प्रक्रिया को आप पूरी अगर पूर्णता से करें तो वायु मुद्रा लगा लीजिए या ज्ञान मुद्रा लगा लीजिए या जो भी मुद्रा आपके शरीर के हिसाब से ठीक हो। ये ज्ञान वायु मुद्रा जो है ये तो सबके लिए ठीक है, शरीर में वायु कुपित होती रहती है तो इस मुद्रा में बैठना चाहिए। कैसे? अंगूठे के नीचे जड़ में तर्जनी अंगुली को लगाना, ये मुद्रा। अब करना कैसे है, पहले तो छोटा छोटा स्ट्रोक कीजिए।
श्वास बाहर निकाल दीजिए। अब मैं आपको इसका एक बात और बताऊंगा, ये किस पक्षी से जुड़ा हुआ है और क्यों इसको लिया गया, ये भी आगे चर्चा करूंगा। पहले आप इसकी प्रक्रिया समझ लें। आंखें बंद रहेंगी, चेहरे पर किसी प्रकार का तनाव नहीं होगा, टेंशन फ्री रहेंगे। जितनी भी बातें हैं सबको कंसंट्रेट करके इसी आवाज़ के ऊपर कंसंट्रेट करना है और लगातार। अब ध्यान ये करना कि जो आवाज़ खींच रहे हैं, जो श्वास को खींच रहे हैं, पूरा ऐसे ताकत नहीं लगाना, इजी वे में, इजी, जितना इजी हो पाए उतना इजी उज्जाई को करना, क्योंकि ज़्यादा जोर लगाएंगे तो इसके नेगेटिव एस्पेक्ट आते हैं। इसको हमें नेगेटिविटी नहीं करनी है शरीर में, हमें क्योंकि ध्यान की ओर जाते हैं तो शांति से काम करना है। कितने धीरे धीरे। सीधा श्वास बाहर छोड़ दीजिए। ये मैंने दो बार करके बताया क्योंकि हमें ज़्यादा टाइम लग जाता है हर बात के लिए, तो मैं बस शॉर्ट में ही बता रहा हूँ आपको। ये मैंने दो बार किया है, आप इसको 10 मिनट तक कर सकते हैं। 10 मिनट तक उज्जायी प्राणायाम लगातार किया जा सकता है। इसका लाभ क्या है, लाभ कहाँ मिलेगा? इसका लाभ हमें ये यहाँ से संबंधित जितने रोग हैं, अब यहाँ क्या है, यहाँ थायराइड ग्रंथि है, यहाँ पैराथायराइड है, यहाँ से आवाज़ आती है, टॉन्सिल होते हैं, थ्रोट इन्फेक्शन होते हैं, इन सब चीज़ों में ये लाभ करेगा। और यहाँ क्या है, यहाँ कफ कारक रोग है, कफ है यहाँ पर, इस कफ को कुपित होने से बचाएगा। यहाँ और क्या है, यहाँ से जुड़ा हुआ हमारा पूरा एरिया जो है माइंड तक नसों को लेकर जाता है, जो कंसंट्रेशन में काम आता है वो हमें कंसंट्रेट करेगा, हमें तनाव से दूर करेगा। अनिद्रा की प्रॉब्लम, कफ की वजह से अनिद्रा जो है वो बढ़ जाती है, जिनको नींद नहीं आती उनके लिए उज्जायी प्राणायाम बहुत लाभकारी है। तो यहाँ से संबंधित ये जितने भी रोग हैं उनमें उज्जाई बहुत लाभ करता है। लेकिन ध्यान ये रखें, हार्ट पेशेंट किसी बंद मुद्रा को साथ में ना करें, सिंपल जैसे मैंने अभी करके बताया, ये सिंपल है, ऐसा कर सकते हैं, बंद मुद्राएं नहीं लगाएं। दूसरा, अंतर्मुखी लोग इसको उपयोग ना करें। तीसरा, जिनको ध्यान में जाना है उनको एक मुद्रा लगानी है, वो मैं आप बता देता हूं। सिंपल, अभी हमने क्या किया, लिया श्वास और छोड़ा। अब इससे आगे का एक स्टेप है जिसमें बंद लगता है। बंद कौन सा, जालंधर बंद। जालंधर बंद ध्यान में काम आता है, तो अगर जालंधर बंद के साथ उज्जायी प्राणायाम को जोड़ देते हैं तो हम कंसंट्रेशन अच्छा कर पाते हैं। कैसे?
ये जालंधर बंद है। बाईं नासिका से श्वास छोड़ना, ये नेक्स्ट स्टेप है। जब आपको एक दो महीना हो गया, प्रैक्टिस अच्छी हो गई, तो इस स्टेप में आ सकते हैं। क्या करना है, उज्जाई लेना है, जालंधर बंद लगाना है। जालंधर बंद में गर्दन को ऐसे पूरा नहीं झुकाना, जालंधर बंद होता है गले को ऐसे संकुचित करना, ऐसे, और बाईं नासिका से श्वास को छोड़ना, क्योंकि उज्जायी प्राणायाम गर्म तासीर का प्राणायाम है, शरीर में उष्णता पैदा करता है, इस घर्षण से गर्मी पैदा होती है, इसीलिए तो ये कफ को ख़त्म करता है, चिकनाई को ख़त्म करता है। तो ये गर्मी पैदा होती है तो गर्म को ठंडे से छोड़ना चाहिए। तो हमारे शरीर में जो गर्मी बनी उसको ठंडे स्वर यानी चंद्र स्वर से छोड़ना चाहिए, इसीलिए हम बाईं नासिका से इसको छोड़ते हैं। ये हमारा अगली मुद्रा हुई। अब इससे भी एडवांस स्टेज, जो उज्जाई को और अच्छी स्टेज में ध्यान में करना चाहें, उसको क्या करना चाहिए? जैसे आपने श्वास ले लिया गले को संकुचित करते हुए, जीभ जो है, जीभ को पीछे की ओर मोड़ना ही है। अब जीभ को पीछे मोड़ के फिर करना है। ये हमारी खेचरी मुद्रा के साथ उज्जायी प्राणायाम मैंने एक ही बार किया है, आप इसको 10 मिनट तक कर सकते हैं, लेकिन खेचरी मुद्रा जो एडवांस पोज में जाते हैं वही करें, और ये ध्यान के लिए बहुत काम आता है। ऐसे जीभ को मोड़ा जाता है, जो हठ योगी हैं वो खेचरी मुद्रा में बैठ के करते हैं। आम गृहस्थी को नहीं करना चाहिए, अगर वो ध्यान में जाए तो फिर खेचरी मुद्रा लगानी चाहिए। और खेचरी मुद्रा का भी ये नियम है, जितनी देर जीभ आपको आ, जो है दर्द ना हो उतनी देर आप मोड़ के रखें, फिर उसके बाद में सीधी कर लें, लेकिन उज्जाई आपका शुरू रहेगा, चालू रहेगा। अब उज्जायी प्राणायाम क्यों किया जाता है, इसके पीछे का रहस्य, इसके पीछे का कारण। आपने कबूतर को देखा होगा, कबूतर जो है वो उसकी साउंड कैसी होती है, ये साउंड कबूतर की होती है। अब कबूतर की प्रकृति क्या है?
आप कबूतर की प्रकृति जानिए, उसका जो मैन्योर होता है, जो उसका मल होता है, वो बहुत गर्म तासीर का होता है। क्यों? क्योंकि कबूतर हमेशा उज्जायी प्राणायाम करता है, उसके शरीर की तासीर गर्म हो जाती है। दूसरी बात, वो बहुत ही एकांत प्रिय होता है। कबूतर आप देखेंगे, कहते हैं कि कबूतर जहां भी होता है सुन्न चाहता है, वो चाहता है कि आसपास सुन्ना सन्नाटा रहे और सुन्न रहे। तो कबूतर जो है वो ध्यान योगी के रूप में अपने आप को अकेले में रखना चाहता है। ऐसा ही हम लोग अगर हमारे ऊपर करेंगे तो क्या होगा, जितने तनाव हमारे आसपास हैं, उज्जायी प्राणायाम करेंगे तो हम खुद एकांत होना पसंद करेंगे। हमारी जितने तनाव हैं वो ध्यान की ओर कन्वर्ट हो जाएंगे, जितने भी टेंशन्स हैं वो सारी हमारी कम हो जाएगी और हम ध्यान योगी एकाग्रचित व्यक्ति बन जाएंगे। और हमारी तनाव दूर होंगे तो अनिद्रा की समस्या ऑटोमेटिक कम हो जाएगी, नींद हमें बहुत अच्छी आएगी और जब नींद अच्छी आएगी तो वो व्यक्ति स्वस्थ होना ही होना है। तो ये सारी चीज़ें आप किसी पशु पक्षी से जोड़ेंगे तो इन क्रियाओं का लाभ आपको अतिरिक्त मिलेगा। अब आप देखें कि जितने भी ध्यान के, जितने भी टेंशन फ्री होने के जो प्राणायाम है, जैसे भ्रामरी प्राणायाम, वो भंवरे से लिया है, तो भंवरा जो है वो इतना लापरवाह होता है, इतना मदमस्त होता है कि वो कुमुदिनी के फूल में बैठ जाता है, फूल बंद हो जाता है, वो अब मृत्यु हो जाती है उसकी, इतना टेंशन फ्री। अब आप अगर योग मुद्रा की बात करें या शशांक आसन की बात करें तो खरगोश से लिया गया है। खरगोश की आप निर्मलता देखिए, उसकी चंचलता देखिए, आप उसके चेहरे की सौम्यता देखिए, वो सौम्यता हम में आए। शशांक आसन इसीलिए किया कि उसका खरगोश का जो वो रूप है वो हमें मिले, हमारा शरीर तनाव से मुक्त हो। तो ये उदाहरण मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ कि आप योग को एक विज्ञान की तरह अपनाएं और अपने शरीर को स्वस्थ बनाएं। उज्जायी प्राणायाम के बारे में मैंने आपको लंबा किया नहीं है, इसको साथ में करके नहीं बताया, आपको तरीका बताया है। तो उज्जायी प्राणायाम मैं करके आपको बता दूंगा। रिलैक्स, हाथों को आपस में रब करेंगे और छोटी से छोटी बात तक भी आप तक पहुंचे, आप उस प्राणायाम के बारे में सब कुछ जाने, ऐसा प्रयास मेरा रहता है। तो ये उज्जायी प्राणायाम, गंभीर बीमारियों के जो रोगी हैं वो अपने डॉक्टर से राय लिए बिना किसी प्राणायाम या किसी आसन को ना करें। एक बार राय ज़रूर ले लें, हमें यहाँ से पता नहीं होता। एक आदर्श स्थिति की मैं बात करता हूँ, स्वस्थ व्यक्ति की बात करता हूँ, तो आप तक चीज़ सही और सही इन्फॉर्मेशन पहुंचाना हमारा काम है। अगर कोई बहुत बड़ी व्याधि है तो अपने डॉक्टर से राय लेकर ही कुछ करें, उसमें जो है आपको कोई नुकसान ना हो, ये भी हम चाहते हैं। तो सही चीज़ सही बात आप तक पहुंचे, ऐसा प्रयास करते हुए आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, ऐसा विचार हमारा है। और मेरे साथी घनश्याम के साथ मैं Dr.Manoj Yogacharya Trinetra टीवी के लिए अब लेता हूँ आपसे इजाज़त। नमस्कार।